इस बात से कौन-कौन सहमत है कि आज हमारे घर में खुशियों का दिन आया है जो महरानी ने हमें यहां बुलाया है और पराशर जी है एसे नहीं अगर खुशियां महरानी ने दिए है तो उसको मनाना भी पड़ेगा आज आवाँ पत्रुर्स का और जी जीकी खुशियां यजाज के जागरिं की उन संब के लिए में कह रहा हूं आज है यह खुशी केवल सुनिल पराशर के परिवार को नहीं है, हमें भी है और मुझे भी है मैं गा के अपनी हाजरियां भर रहा हूँ, आप पीछे-पीछे बोल रहे हैं, मगर आज सुनिल जी को खड़े होकर हाजरी लगानी पड़ेगी, और इनके साथ जो खुश हैं, उनको भी मैं बोल रहा हूँ यह हमारे यह तो जब खुशियां आती हैं, तो हम तो नासते हैं, गाते हैं, अब आप अकर ऐसे बैठ के मनाते हैं, तो मैं इससे भी कुछ समझूँगा साथे घर विच खुशियां ता दिन आया कटकर विच आई वावाया, कटकर विच आई वावाया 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 आची रावा विचिने बिचाए होएने आची पलकाद दीप जगाए होएने साठा रोम रोम दाती मुश्काया साठे कर विचे आई मामाया ते हो ते हो ते हो मेरे दर तो ही खुशियां दी दाद मिली हमें तो जो कुछ मिलता है महरानी के दर से ही मिलता है जब भी जोली फैलाते हैं जब महरानी कभी फूलों से भर देती है और जब कभी कांटों से भरती है तो उसका भी एक कारण होता है हो तेरे दर से ही खुशियों दी दाद मिली होई किरपा के जागे वाली रात मिली काटे सिर तेरा वे तेरा साया कौन-कौन चाता है के महरानी का ये साया हमारी सिर पर हमेशा बना रहे उठालो मेरे साथ एक पर पूरे पूरे हाथ अब ये साथी नहीं बोलेंगे एलाई ना पर मैं बोलेंगे साथे सिर तेरा वे तेरा साया साथे सिर तेरा वे तेरा साया साथे गर विच आओ बहामाया साथे गर विच आओ बहामाया धाटि कर वेचे आओ मामाय ये हो ये हो ये हो ये हो और शाटे घर विचे आओ मेहमान बन कर साटे घर विचे आओ मेहमान बन कर साटे नाल रहो साटी शान बन कर मिठी मिठी तलीड महरानी को अपने घर बुलाना है और महमान बनके बुलाना है इसके पीछे भी एक राज है कि महमान आता अपनी मर्जी से है और जब जाएगा तो आपसे पूछेगा कि पराशर जी अब मैं जाओं आप कहोंगे नहीं अभी थोड़ी देर और रुको उसे रुकना पड़ेगा साठे कर विच आओ महमान बनकर उसाठे नाल रहो साठी शान बनकर साठे नाल रहो साठी शान बनकर चंचलने मा तेरा यशिगाया साठे गर विच आओ महमाया मैं आपसे कह रहा था के हमारे घर महरानी को मनाने का खुश्यों का इजहार करने का कर दो